नमस्कार आप सभी का gs Magent के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, आज के इस न्यू प्रैक्टिस सेट के माध्यम से हम लोग जो Bihar Police के लिए टेस्ट ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी माननीय रोशन आनंद सर के द्वारा जो ऑफलाइन क्लास में टेस्ट कराया जाता है, जिसका टेस्ट नंबर सिक्स हम लोग इस सेशन में सॉल्व करेंगे और इसमें हंड्रेड के हंड्रेड प्रश्न हम लोग सॉल्व करेंगे। इसलिए आप सभी लोग चाहते हैं Bihar Police में सिलेक्शन लेना तो इस टेस्ट को आप लोग जरूर लगाइए, क्योंकि यह जो टेस्ट है पैड बैच का टेस्ट है और फ्री नहीं है ये टेस्ट, ये पैड बैच के टेस्ट है, यानी कि जो लोग एडमिशन लिए हैं क्लास में वे लोग ही इस टेस्ट को लगा सकते हैं। लेकिन मैं आप सभी को फ्री ऑफ कॉस्ट इस चैनल के माध्यम से उन सारे हंड्रेड के हंड्रेड प्रश्न को सॉल्व कराता हूं जो ऑफलाइन क्लास में टेस्ट होता है। तो आप सभी लोग इस प्रश्न को देखिए, इस टेस्ट के सारे प्रश्न को देखिए, याद कीजिए और आप लोग हमेशा प्रयास कीजिए कि आपका जो प्रश्न है वो क्लास में ही याद हो पाए, ताकि आपके पास Bihar Police एग्जाम के लिए काफ़ी कम समय बच गया है। ठीक है, तो आप सभी लोग ईमानदारी पूर्वक इस सेशन को देखिए, पूरा सेशन को अटेम्प्ट कीजिए, जिससे आपका एक भी प्रश्न छूटे नहीं। और जब आपका एग्जाम हो, यानी कि 24 तारीख के जिस दिन आप एग्जाम में बैठिए Bihar Police का, उसमें आपका एक भी प्रश्न गलत ना हो। ठीक है, तो चलिए हम लोग आज के इस सेट को शुरू करते हैं, आज के टेस्ट के प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो देखिए, चलिए तो आज के टेस्ट का पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ सामवेद से संबंधित है? देखिए कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ है जो सामवेद से संबंधित है, आप सभी को बताना है। तो इस प्रश्न के लिए जो लोग भी जवाब ऑप्शन सी बता रहे हैं, पंचविश आपका बिल्कुल सही जवाब है। यानी कि बात किया जाए ब्राह्मण ग्रंथ सामवेद से कौन संबंधित है, तो पंचविश आप लोग ध्यान रखिएगा और आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वही प्रश्न है दो नंबर आपका, सुतका गंडौर की खोज किसने किया? देखिए सुतका गंडौर क्या है, तो एक प्रकार का हड़प्पाई स्थल है और वर्तमान में इसका लोकेशन अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आप लोग ध्यान रखिएगा कहाँ पड़ता है। तो देखिए यह दास्क नदी जो वर्तमान में पाकिस्तान के मकराना में समुद्र तट के किनारे यह स्थल स्थित है। और देखिए इसका खोज उन्नीस सौ, ध्यान रखिएगा, यानी कि 1927 ईस्वी में ऑरेल स्टाइन ने किया था। ऑप्शन नंबर एक को ध्यान रखिएगा, ऑरेल स्टाइन ने किया था, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। वही जेपी जोशी का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ में दो व्यक्ति थे, एक जेपी जोशी और इनका नाम रविंद्र सिंह बिष्ट था। इन्होंने क्या किया, धौलावीरा की खोज की। यानी कि अगर बात किया जाए जेपी जोशी का तो धौलावीरा आप लोग ध्यान रखिएगा, और धौलावीरा वर्तमान में लूनी नदी भारत के गुजरात राज्य के कच्छ जिला में स्थित है, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। वही अगर बात कर लिया जाए यहाँ पर फजल अहमद का, तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ तिरपन में इन्होंने किसका खोज किया था, तो ध्यान रखिएगा कोट दीजी का खोज किया था, ठीक है, जो वर्तमान में किस नदी के तट पर है, तो ध्यान रखिएगा सिंधु। और अगर स्थिति पूछ लिया जाए तो सिंध प्रांत का खैरपुर स्थान आप लोग ध्यान रखिएगा, तो वर्तमान, वर्तमान में कहाँ है, पाकिस्तान में, ठीक है। उम्मीद करते हैं इस प्रश्न को आप लोग समझ पाए होंगे। वही अगर ऑप्शन सी को देखिएगा तो अमलानंद घोष का अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा इन्होंने किसका खोज किया था, तो कालीबंगन की खोज की, यानी कि कालीबंगन की खोज की, जो वर्तमान में कहाँ है, राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला, ठीक है। और इन्होंने इसका खोज कब किया था, तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ इक्यावन आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो देखिए इस प्रश्न के लिए अगर सही जवाब का बात किया जाए तो ऑप्शन ए ध्यान रखिएगा ओरेल स्टाइन, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर तीन नंबर, तेईसवें जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या है। देखिए आपको पता होगा कि जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए, चौबीस। अंतिम तीर्थकर महावीर स्वामी, ठीक है। अगर बात कर लिया जाए कि तेईसवें तीर्थकर तो कौन थे, पार्श्वनाथ थे। प्रतीक चिन्ह पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी सर्प। तीन नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा सर्प, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर चार नंबर, बहमनी वंश का राज्य भाषा क्या था। बहमनी वंश का राज्य भाषा क्या था आप लोगों को बताना है। तो देखिए बहमनी वंश के राज्य भाषा का अगर बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी मराठी था। क्या था, मराठी था। और आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि इस बहमनी वंश का अगर शासन का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा तेरह सौ सैंतालीस से लेकर के पंद्रह सौ अठारह तक था, ठीक है। और अगर बात कर लिया जाए इस वंश की स्थापना का तो आप लोग ध्यान रखिएगा अलाउद्दीन बहमन शाह का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी मराठी होगा, प्रश्न नंबर चार का सही जवाब। अगला प्रश्न है देखिए पांच नंबर, अकबर द्वारा दास प्रथा का अंत कब किया गया। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा पंद्रह सौ बासठ में किया गया था, ठीक है, जो आपके प्रश्न के ऑप्शन नंबर बी में है इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है छह नंबर, शिवाजी द्वारा पहली बार सूरत को कब लूटा गया। तो देखिए आप सभी को पता है कि शिवाजी ने सूरत को लूटा था प्रथम बार, आप लोग ध्यान रखिएगा सोलह सौ चौंसठ ईस्वी को लूटा था, ठीक है, जो आपके ऑप्शन नंबर बी में है, देख लीजिए यहाँ पर आपके प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है सात नंबर, बहादुर शाह प्रथम होगा यहाँ पर, ध्यान रखिएगा बहादुर शाह को किस उपनाम से जाना जाता था। देखिए बहादुर शाह को जो उपनाम से जाना जाता था शाहे बेखबर के नाम से जाना जाता था, ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर आठ नंबर, अगला प्रश्न है 8 नंबर, किस पुर्तगाली वायसराय ने 1510 ईस्वी में यूसुफ आदिल शाह से गोवा को जीता? किसने जीता था आप सभी को बताना है। तो ध्यान रखिएगा अल्फांसो द अल्बुकर्क का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न 9 नंबर, असत्य मिलान का चुनाव करें। देखिए असत्य मिलान को चुनना है और देखिए एक तरफ दिया गया है यूरोपीय कंपनी, एक तरफ स्थापना। तो ध्यान रखिएगा डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1602 में हुआ था, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1616 में हुआ था, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1646 में नहीं 1664 में हुआ था, ठीक है, 64 आप लोग ध्यान रखिएगा। वही स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी पूछ लिया जाए तो 1731 में इसका स्थापना हुआ। देखिए असत्य पूछा है तो कौन हो जाएगा असत्य? ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1646 में नहीं 1600 कब हुआ था, 64 आप लोग ध्यान रखिएगा। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 10 नंबर, काल कोठरी की त्रासदी यानी कि ब्लैक होल त्रासदी नामक घटना कब घटा? देखिए जब बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला थे उस समय इन्होंने क्या किया, 146 अंग्रेजों को बंदी बना लिया, जिसमें महिला और बच्चे भी शामिल थे, और एक छोटे से कोठरी में क्या कर दिया, बंद कर दिया। इसमें से महज अगर बात कर लिया जाए 146 में से मात्र 23 लोग ही जीवित बचे थे, ठीक है। ध्यान रखिए यह घटना ऑप्शन बी 20 जून 1756 को हुआ था, ठीक है। आपके प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। 11 नंबर प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड में किस भारतीय ने जनरल डायर, डायर को सहयोग किया था? यानी कि जनरल डायर को किसने सहयोग किया था आप सभी को बताना है। तो देखिए अगर बात कर लिया जाए 11 नंबर प्रश्न के लिए तो ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, हंसराज ने किया था। किसने किया था? हंसराज ने किया था, ठीक है। अगला प्रश्न है 12 नंबर, गांधी जी ने अपने कुल कितने समर्थकों के साथ दांडी यात्रा शुरू की? देखिए इस प्रश्न के लेकर के बहुत सारे ऐसे साथी होंगे जो थोड़ा सा कंफ्यूज में होंगे, लेकिन मैं आप सभी को कंफ्यूज दूर कर देता हूं। देखिए अगर इस प्रश्न के लिए सही जवाब का बात किया जाए तो ऑप्शन डी हो जाएगा। सबसे पहले आप लोग इसको ध्यान रखिएगा, 79 साथियों के साथ अपनी यात्रा को शुरू किया था। अब देखिए कुछ लोग बोलेंगे कि 78 होगा, आप आंसर गलत बता दिए हैं, तो मैं आप सभी को कुछ साक्ष्य प्रमाण दिखा देता हूं, देख लीजिए आप लोग। देखिए जब आप लोग जो न्यू सामान्य ज्ञान एसपीडी है यानी कि सामान्य अध्ययन पेज नंबर 5 पे देखिएगा तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि गांधी जी ने 12 मार्च 1930 को 78 अनुयायियों के साथ साबरमती से दांडी यात्रा प्रारंभ कर 6 अप्रैल 1930 को 388 किलोमीटर यात्रा कर दांडी जिला नवसारी में नमक कानून तोड़ा तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। तो यहाँ पर देख लीजिए एसपीडी में बताया गया है कि 78 अनुयायियों के साथ, ठीक है। लेकिन वही अगर मैं लूसेंट का बात कर लूँ तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, लूसेंट में जब आप लोग पेज नंबर 56 को देखिएगा, जो न्यू लूसेंट का बुक है, उसमें यहाँ पर देखिए 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने 79 समर्थकों के साथ साबरमती स्थित अपने आश्रम से लगभग 322 किलोमीटर दूर दांडी के लिए प्रस्थान किए। तो यहाँ पर कुल कितने साथी दिया गया है, 79। लेकिन जब आप एसपीडी को देखिएगा तो उसमें कितना दिया गया था, यानी कि आप लोग देखिए 78 दिया गया था। लेकिन मैं अगर बताऊं कि आपका आंसर सही क्या होगा, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा 79 ही आपका प्रश्न सही होगा जवाब, यानी कि प्रश्न के लिए सही जवाब 79 ही देखिएगा। अगर 79 ऑप्शन में न रहे तब आप लोग क्या लगाइएगा, 78 लगाइएगा। अगर ऑप्शन में दोनों रहे तो ध्यान रखिएगा 79 आपको लगाना है। तो आप लोग अब कमेंट मत कीजिएगा कि आप आंसर गलत बताते हैं या गलत बताती हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है देख लीजिए 13 नंबर, निम्न में से किसने नारा दिया था प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। देखिए यह जो नारा देने के काम किए थे आप लोग ध्यान रखिएगा 13 के लिए सही जवाब ऑप्शन सी यानी कि सैमुअल एडम्स का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है देखिए 14 नंबर, यंग इटली की स्थापना किसने किया। देखिए यंग इटली की स्थापना का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा मेजनी ने कब किया था, यानी कि 1831 में किया था, यानी कि जुलाई 1831 में मेजनी ने किसका स्थापना किया था, तो यंग इटली, आप लोग ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए। 15 नंबर प्रश्न है, आकाशगंगा की सबसे नजदीकी मंदाकिनी का नाम क्या है। देखिए सबसे नजदीक पूछा गया है ना, तो आप लोग ध्यान रखिएगा जो 15 नंबर आपका प्रश्न है इसके लिए सही जवाब देवयानी का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, देवयानी, ठीक है। कौन है सबसे नजदीक, तो देवयानी, ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर सोलह नंबर, सोलह नंबर जो प्रश्न है देख लीजिए, निम्न में से किस देश से होकर के मकर रेखा नहीं गुजरती है। देखिए मकर रेखा किस देश से होकर नहीं गुजरती है, तो ध्यान रखिएगा इक्वाडोर से होकर के नहीं गुजरती है, बाकी अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका से होकर गुजरती है। नहीं पूछा गया है, ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न के लिए सही जवाब। 17 नंबर प्रश्न है, असत्य मिलान का चयन करें। देखिए असत्य मिलान का चयन करना है और देखिए आपके सामने आपका प्रश्न है और उसका ऑप्शन है, कहा है देखिए यहाँ पर कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका इथोपिया को कहा जाता है, सोमालिया को और जिबूती को, ठीक है। वही अगर बात कर लिया जाए आगे की तरफ तो ध्यान रखिएगा यानी कि बी नंबर है गोल्ड कोस्ट घना को कहा जाता है, अंध महाद्वीप अफ्रीका को कहा जाता है। लेकिन वही बात किया जाए वनों का देश तो नाइजीरिया को नहीं कहा जाता है, आप लोग ध्यान रखिएगा।
वनों का देश कांगो आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, कांगो आप लोग ध्यान रख। अगला प्रश्न है 18 नंबर, संकोश नदी निम्न में से किस दो राज्यों के बीच सीमा बनाती है? देखिए जब आप लोग इस प्रश्न को पढ़िएगा तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, असम और अरुणाचल प्रदेश। आप लोग ध्यान रखिएगा, इन दोनों राज्यों के बीच संकोश नदी सीमा बनाती है, ठीक है। 19 नंबर प्रश्न है, लघु हिमालय श्रेणी में स्थित अल्पाइन चरागाह को किस राज्य में बुग्याल या प्यार के नाम से जाना जाता है? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी को देख करके आप सभी पर टिक मत लगा दीजिएगा, आपका सही जवाब ऑप्शन बी होगा उत्तराखंड में, ठीक है। अगला प्रश्न है 20 नंबर, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर किसमें स्थित है? पोर्ट ब्लेयर ऑप्शन ए को ध्यान रखिएगा, दक्षिणी अंडमान में स्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न 21 नंबर, निम्न में कौन सा कथन काली मिट्टी के बारे में सत्य है? देखिए कथन ए है आपका, इसका काला रंग टिटेनिफेरम मैग्नेटाइट एवं जीवांश के कारण होता है, बिल्कुल आपका यह सही कथन है। दूसरा कथन है, इसे काली कपासी या रेगुर मिट्टी कहा जाता है, यह भी सही कथन है। सी ऑप्शन है, इसका निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से होता है, यह भी सही है, यानी कि तीनों कथन सही है। ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा, उपयुक्त सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है 22 नंबर, विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक एवं उपभोक्ता देश कौन है? देखिए विश्व में पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि ऑप्शन बी चीन को आप लोग ध्यान रखिएगा। भारत में पूछ लिया जाए कौन सा राज्य अग्रणी है तो ध्यान रखिएगा यानी कि आंध्र प्रदेश, ठीक है। अगला प्रश्न है 23 number, geological survey of India का मुख्यालय अवस्थित है, कहाँ अवस्थित है? तो देखिए इसका जो मुख्यालय हो जाएगा आपका 23 नंबर प्रश्न के लिए जो सही जवाब होगा ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, यानी कि कोलकाता में स्थित है, ठीक है। कहाँ है? कोलकाता। अगला प्रश्न है 24 नंबर, भारत की निम्न प्रमुख एल्युमिनियम कंपनी में से किसका स्थापना, स्थान की जगह स्थापना होगा, कनाडा के सहयोग से हुआ है? देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा इंडाल्को हो जाएगा। इंडाल्को की स्थापना कनाडा के सहयोग से हुआ है। वही अगर बात किया जाए नाल्को का तो ध्यान रखिएगा नाल्को का स्थापना हुआ है फ्रांस के सहयोग से। किसके? फ्रांस, आप लोग ध्यान रखिएगा उड़ीसा में स्थित है नाल्को। अगर बात किया जाए बाल्को का तो बाल्को की स्थापना सोवियत संघ के सहायता यानी कि मदद से हुआ है, ठीक है। वही अगर बात किया जाए हिंडाल्को का तो ध्यान रखिएगा हिंडाल्को की स्थापना यूएसए, यूएसए यानी कि सोवियत संघ आप लोग ध्यान रखिएगा यूएसए के सहयोग से हुआ है, यूएसए के सहयोग से हुआ है। लेकिन प्रश्न में पूछा गया है यानी कि कनाडा के सहयोग से, तो ऑप्शन सी को ध्यान रखिएगा इंडाल्को, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए 25 नंबर, पूर्णतः सौर शक्तिकृत विश्व का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन है? देखिए अगर सौर्यकृत पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा 25 नंबर के लिए जो सही जवाब होगा कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, आप लोग ध्यान रखिएगा। जो कहाँ पड़ता है पिछले सेशन में बताया है, बताइए कहाँ पड़ता है कमेंट करके, यानी कि कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है, ठीक है।
अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर 26 नंबर, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? देखिए अगर वर्तमान में मूल कर्तव्यों की बात किया जाए तो ग्यारह है। कितने हैं? ग्यारह है। कौन नहीं है आपको बताना है, तो ध्यान रखिए ऑप्शन नंबर ए, लोक चुनाव में मतदान करना मौलिक कर्तव्य नहीं है, इस बात को ध्यान रखिएगा, नहीं पूछा गया है। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है सत्ताईस नंबर, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के अनुसार नागरिकता किस आधार पर प्राप्त की जा सकती है? देखिए पांच आधार से प्राप्त की जा सकती है, जिसमें वंश, देशीयकरण, वंशीकरण, भूमि विस्तार चारों है। देखिए ऑप्शन नंबर डी को देखिए, एक दो तीन चार, यानी कि सत्ताईस नंबर के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है अट्ठाईस नंबर, निम्नलिखित में से किसने नीति निर्देशक सिद्धांतों को बैंक की सुविधा अनुसार देय उत्तर दिनांकित चेक कहा? यानी कि चेक किसने कहा था, बैंक चेक किसने कहा था, आप लोगों को बताना है। तो 28 के लिए सही जवाब ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि ऑप्शन नंबर डी को केटी शाह का यह कथन है, ठीक है। चलिए, और नीति निर्देशक सिद्धांत को किस देश से लिया गया है? तो आयरलैंड, आप लोग ध्यान रखिएगा। क्या ध्यान रखिएगा? आयरलैंड, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है उनतीस नंबर, केंद्र और राज्यों के मध्य विवादों को सुलझाने के लिए निम्नलिखित में से किस आयोग का गठन नहीं किया गया था? किस आयोग का गठन नहीं किया गया था? तो ऑप्शन सी ध्यान रखिएगा, भगवान सहाय समिति ध्यान रखिएगा, इस आयोग का गठन नहीं किया गया था। बाकी प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन किया गया था, राजमन्नार आयोग का भी गठन किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है तीस नंबर, किसका मिलान गलत है? देखिए गलत मिलान किसका है? तो ऑप्शन ए है राज्यपाल का कार्यकाल अनुच्छेद एक सौ छप्पन में है, राज्यपाल विधानमंडल का अभिन्न अंग है अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में है इसका उल्लेख। राज्यपाल का शपथ, देखिए शपथ एक सौ साठ में नहीं है, यानी कि अनुच्छेद एक सौ साठ में शपथ ग्रहण की चर्चा नहीं है, यानी कि शपथ ग्रहण है एक सौ उनसठ में, यानी कि राज्य के जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होते हैं वही राज्यपाल को शपथ दिलाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। वही बात कर लिया जाए राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद एक सौ इकसठ आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और आप लोग ध्यान रखिएगा अनुच्छेद दो सौ तेरह के तहत राज्यपाल अध्यादेश जारी करते हैं, ठीक है। नहीं पूछा गया है, ऑप्शन सी को ध्यान रखिएगा, राज्यपाल का शपथ अनुच्छेद एक सौ साठ में नहीं है बल्कि एक सौ उनसठ में, ठीक है। अगला प्रश्न है इकतीस नंबर, कौन सा विधेयक बजट सत्र में विनियोग विधेयक के साथ साथ पारित किया जा सकता है? देखिए बताइए कौन सा विधेयक है, तो ध्यान रखिएगा इकतीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, वित्त विधेयक का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, निम्नलिखित में से किसके सिफारिश पर मुख्य चुनाव आयुक्त को वरीयता क्रम सूची में शामिल किया गया? वरीयता क्रम सूची में शामिल किया गया था, ध्यान रखिएगा, श्री शेषन के यानी कि सिफारिश पर, श्री शेषन के सिफारिश पर यानी कि इसे शामिल किया गया था किसमें, यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त जो होते हैं उसे वरीयता क्रम सूची में शामिल किया गया था। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है चौरासीवें संशोधन अधिनियम के द्वारा लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीटों की संख्या कब तक यथावत रखने का प्रावधान किया गया है? तो देखिए यह जो प्रावधान है 2026 तक, ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा 33 नंबर प्रश्न के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है 34 नंबर, राज्यसभा के प्रथम उपसभापति कौन थे? देखिए राज्यसभा के प्रथम उपसभापति आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा एस वी कृष्णामूर्ति राव थे, ऑप्शन नंबर डी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न 35 है, सूची एक तथा सूची दो को सुमिलित कीजिए एवं सही उत्तर का चयन करें। देखिए एक तरफ क्षमादान के प्रकार है, एक तरफ संबंधित विवरण है। अगर बात किया जाए ऑप्शन ए का क्षमादान का अर्थ क्या होता है, तो ऑप्शन तीन को ध्यान रखिएगा, पूर्णतः माफ कर देना। देखिए दो गो ऑप्शन में तीन है ए का, यानी कि बी और सी में आप ए और डी को तो काट ही दीजिए, इसमें से तो आंसर ही नहीं होगा। अगर बात किया जाए परिहार का, देखिए परिहार का अगर बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा परिहार के लिए आप लोग यानी कि आपका क्या हो जाएगा, तो देखिए अगर बी को आप लोग देखिएगा तो परिहार का मतलब होता है क्या, यानी कि दोषी व्यक्ति से सजा की मात्रा को कम कराना, परिहार का मतलब होता है, यानी कि बी का क्या होगा पाँच। तो देखिए ए का क्या था तीन, अब बी का हमें मिल गया क्या पाँच, तो देखिएगा ऑप्शन सी में ए का तीन और बी का पाँच, बाकी दो ही मिल गया, सही है क्या आपका ऑप्शन नंबर ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। छत्तीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता है? प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता कौन है आप सभी को बताना है। तो देखिए ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा हिरण। अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को कौन दर्शाता है? देखिए घनत्व प्रवणता को दर्शाने वाला जो आपका यानी कि ऑप्शन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा सैंतीस नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन बी हो जाएगा, पिक्नोक्लाइन का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यानी कि सैंतीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, निम्न में कौन सा आर्द्र भूमि मिजोरम राज्य में है? कौन सा मिजोरम में है आपको बताना है। तो देखिए अड़तीस के लिए सही जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए, पाला आर्द्र भूमि कहाँ है? मिजोरम में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है उनतालीस नंबर, वृक्ष एवं झाड़ियों का अध्ययन क्या कहलाता है? देखिए वृक्ष और झाड़ी का जो अध्ययन हो जाएगा आपका, ध्यान रखिएगा डेंट्रोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन नंबर डी आप लोग इस प्रश्न के लिए ध्यान रखिएगा।
सही जवाब। चालीस नंबर प्रश्न है, सूक्ष्म नलिकाओं के समूह सिस्टर्नी कोशिका के किस अंगक में पाया जाता है? किस अंगक में पाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा गोल्जी का या Golgi body, option number D होगा आपके प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर, तेल का एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है? यानी कि एक बैरल बराबर कितना होता है आपको बताना है। तो एक सौ उनसठ लीटर आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है देखिए बयालीस नंबर, सही सुमेलित कीजिए। देखिए सही सुमेलित करना है, एक तरफ मीटर दिया गया है यानी कि यंत्र दिया गया है, उससे संबंधित माप दिया गया है। ऑप्शन ए को देखिए, सॉरी ए वाला देखिए, फैदोमीटर से क्या मापा जाता है? तो समुद्र की गहराई मापा जाता है, यानी कि ए का क्या होगा चार, तो ए का चार दो गो में है, आप लोग ध्यान रखिए। बी का अगर मैं बात करूं तो बी से वायुमंडलीय दाब मापा जाता है, तो वायुमंडलीय दाब बी का क्या हो जाएगा एक, तो बी का एक देख लीजिए यहीं पर है। तो देखिए जब इस प्रश्न को आप लोग पढ़िएगा तो हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? देखिए हाइग्रोमीटर से वायुमंडलीय आर्द्रता मापा जाता है, यानी कि सी का क्या होगा दो, तो सी का दो। और देखिए अल्टीमीटर से क्या मापा जाता है ऊंचाई, ऑप्शन नंबर देखिए डी के लिए क्या हो गया तीन हो गया। ठीक है, तो आपके प्रश्न का सही जवाब क्या निकल करके आएगा? तो ऑप्शन बी आप लोग ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर तिरालीस नंबर, लोलक की कालावधि किस पर निर्भर करता है? देखिए निर्भर पूछा गया है, तो देखिए यहाँ पर तैंतालीस नंबर का जो सही जवाब हो जाएगा लंबाई के ऊपर निर्भर करती है कौन? लोलक की कालावधि। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है चौवालीस नंबर, एक रंगीन टेलीविजन में तीन आधारभूत रंगों के मिश्रण में से रंग बनते हैं, ए है, यानी कि देखिए यहाँ पर जो रंगीन टेलीविजन में तीन आधारभूत रंगों के मिश्रण से रंग बनते हैं, ए है, कौन कौन रंग है आपको बताना है। देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब लाल, हरा और नीला आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चौवालीस नंबर प्रश्न के लिए आपका सही जवाब। ठीक है, चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है पैंतालीस नंबर, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का अर्थ क्या है, यानी कि कार्य क्या है। देखिए कार्य पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा थर्मोस्टेट का कार्य एक समान तापमान को बनाए रखना इसका कार्य है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है देखिए छियालीस नंबर, फ्लोरेसेंट ट्यूब यानी कि प्रतिदीप्ति बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? देखिए कौन सा गैस भरा जाता है बताना है आप सभी को, तो ध्यान रखिएगा यह जो गैस भरा जाता है नियोन भरा जाता है। क्या भरा जाता है? नियोन, ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, भारत की पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम क्या है? देखिए इस मिसाइल का जो नाम हो जाएगा ध्यान रखिएगा रुद्रम नाम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगला प्रश्न है अड़तालीस नंबर, एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या क्या है? क्रमशः अठारह और बीस है। इस तत्व की प्रोटॉन क्या है? देखिए जितना इलेक्ट्रॉन होता है उतना ही प्रोटॉन होता है। इलेक्ट्रॉन कितना है अठारह, तो प्रोटॉन भी कितना हो जाएगा अठारह। तो देखिए आपके प्रश्न के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन बी हो जाएगा अठारह।
अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर उनचास नंबर, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक रूप है, यानी कि रासायनिक नाम आपको बताना है। प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से है, क्या है एक प्रकार का आपको बताना है। देखिए जब उनचास नंबर प्रश्न को सॉल्व कीजिएगा तो कैल्शियम सल्फेट यानी कि C A S O four into one by two H two O इसका रासायनिक सूत्र होता है, ठीक है। वही जिप्सन का बात कर लिया जाए तो वन बाई टू के जगह पर क्या हो जाएगा, केवल टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसका रासायनिक नाम ध्यान रखिएगा कैल्शियम सल्फेट। उनचास नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, तो ध्यान रखिएगा ए हो जाएगा, ठीक है। पचास नंबर प्रश्न है, वायुयान के टायरों में भरने में निम्न निम्न गैस का प्रयोग किया जाता है, यानी कि वायुयान के टायर में नाइट्रोजन गैस भरा जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, ऑप्शन आपके सामने है हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, हीलियम, नियॉन। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा, नाइट्रोजन भरा जाता है, ठीक है। हीलियम गुब्बारे में भरा जाता है, हाइड्रोजन को नहीं भरा जाता है क्योंकि हीलियम से हल्का है हाइड्रोजन, लेकिन हाइड्रोजन क्या है यानी कि ज्वलनशील है, इसलिए हाइड्रोजन को ना भर के हीलियम को भरा जाता है गुब्बारा में। तो ऑप्शन सी नहीं इस प्रश्न के लिए, ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा। वायुयान पूछा गया है तो देखिए नाइट्रोजन ध्यान रखिएगा, गुब्बारा पूछे तो हीलियम ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए सूची एक को सूची दो से क्या करना है, सुमेलित करना है। एक तरफ देखिए पदार्थ दिया गया है और एक तरफ अम्ल दिया गया है। देखिए अगर बात किया जाए सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है तो मैलिक अम्ल पाया जाता है। देखिए सी नंबर के लिए चौथा हो जाएगा। देखिए आप लोग सिलेक्ट कीजिए कि इसमें सी में चौथा कौन कौन दिया गया है, तो मात्र एक ही ऐसा ऑप्शन है यानी कि बी जिसमें सी का चार दिया गया है। तो देखिए आपके प्रश्न का सही जवाब इक्यावन नंबर के लिए जो हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर बी आप लोग ध्यान रखिएगा। वही अगर बात कर लिया जाए अचार में तो देखिए अचार में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है, यानी कि ए का क्या होगा तो ध्यान रखिएगा दो होगा, ठीक है। वही अगर बात कर लिया जाए खट्टा दूध का तो खट्टा दूध ऑप्शन तीन को ध्यान रखिएगा लैक्टिक अम्ल के कारण होता है, ठीक है, यानी कि दूध खट्टा लैक्टिक अम्ल, ठीक है। वही बात किया जाए यहाँ पर देखिए शीतलक पेय एवं सोडा वाटर में तो कार्बोनिक अम्ल आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चार डी के लिए ऑप्शन नंबर एक आपका सही जवाब होगा, यानी कि आपके प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है बावन नंबर, माचिस बनाने में निम्न मुख्य वस्तुओं यानी कि एलिमेंट्स में से किसका प्रयोग किया जाता है, यानी कि माचिस बनाने में जो प्रयोग होता है ध्यान रखिएगा यानी कि फास्फोरस का होता है, लाल फास्फोरस का होता है। वही प्रथम बार किस फास्फोरस का प्रयोग हुआ था तो सफेद फास्फोरस आप लोग ध्यान रखिएगा, लेकिन वर्तमान में लाल फास्फोरस का प्रयोग होता है। तिरपन नंबर प्रश्न है, मेंडल ने अपनी चीर प्रतिष्ठित वंशागति नियमों को प्रतिपादित करने में जिस जीवधारी का उपयोग किया वह था। देखिए वह पौधा जो था तिरपन नंबर प्रश्न के लिए तो ध्यान रखिएगा गार्डन पी यानी कि मटर, गार्डन पी यानी कि मटर का पौधा था, ठीक है, ऑप्शन सी को आप लोग ध्यान रखिएगा।
चौवन नंबर प्रश्न है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो 20 दांत दो बार विकसित होते हैं। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा। पचपन नंबर प्रश्न है, कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता निम्नलिखित में से किसको मुख्य प्रभावित करती है? किसको मुख्य रूप से प्रभावित करती है? तो देखिए ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा, रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को प्रभावित करने का काम करती है कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। तो ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर, प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किसका पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? पौधों के द्वारा जो तीव्र अवशोषण होता है, ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा, नीला और लाल। छप्पन के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है संतावन नंबर, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। एक तरफ सूची एक है, एक तरफ सूची दो है और देखिए एक तरफ विटामिन दिया गया है, एक तरफ उससे संबंधित रोग। विटामिन सी की वजह से एस्कॉर्बिक होता है, विटामिन ए की वजह से रतौंधी होता है, विटामिन बी वन की वजह से बेरी बेरी रोग होता है और फॉलिक अम्ल की वजह से ध्यान रखिएगा रक्ताल्पता नामक रोग होता है। तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए जब आप सिलेक्ट कीजिएगा तो यानी कि ए का कितना हो जाएगा चार, ठीक है, यानी कि ए का क्या हो जाएगा ऑप्शन ए का चार हो जाएगा और सी वाले ऑप्शन का एक हो जाएगा, अब डी वाले ऑप्शन का दो हो जाएगा और देखिए यहाँ पर ऑप्शन बी वाले का क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा, यानी कि बी का तीन ए का चार, बी का तीन और ए का कितना चार, ठीक है, सी का एक और डी का कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, ठीक है। तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है देखिए अंठावन नंबर, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। एक तरफ हार्मोन दिया गया है पहला सूची में, दूसरा में स्रावित ग्रंथि दिया गया है। ध्यान दीजिए ऑप्शन ए को, यानी कि प्रोजेस्ट्रॉन क्या है तो गर्भाशय महिला से संबंधित हार्मोन है, ठीक है। वही अगर बात किया जाए टेस्टोस्टेरोन का तो ये अंडाशय पुरुष से संबंधित हार्मोन है, यानी कि ए का तीन हो जाएगा और बी का चार, ए का तीन और बी का चार। वही सी का बात किया जाए थायरॉक्सिन, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए यानी कि एक हो जाएगा, थायराइड ग्रंथि से स्रावित होता है, इंसुलिन अग्नाशय से। तो आप लोग देखिए सी का एक हो जाएगा, डी का दो, तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए उनसठ नंबर, निम्न में से कौन सा जल जनित रोग है? देखिए जल जनित रोग पूछा गया है, ऑप्शन सी को ध्यान रखिएगा हैजा, ठीक है, हैजा आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चेचक का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा चेचक किससे होता है, वायरस से होता है, ठीक है, वायरस आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
ध्यान रखिएगा मलेरिया के लिए यानी कि मच्छर के काटने से होता है, यानी कि मादा एनफिलेज मच्छर के काटने से क्या होता है, मलेरिया। जल जनित पूछा गया है, ऑप्शन सी को आप लोग ध्यान रखिएगा हैजा। साठ नंबर प्रश्न है, देखिए यहाँ पर केसर मसाला यानी कि सेफ्रन स्पाइसेस बनाने के लिए पौधे का निम्नलिखित में से कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है। देखिए साठ नंबर प्रश्न को पढ़िए और सही जवाब बताइए कि इस प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा। तो वर्तिकाग्र या स्टिग्मा आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी। इकसठ नंबर प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक एच डी आई का प्रतिपादन कब किया गया। देखिए इकसठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा, तो ध्यान रखिएगा 1990 में किया गया था। 1990 आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है बासठ नंबर, फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है। तो ध्यान रखिए बासठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका यानी कि नोवाक जोकोविच ने जीता है। किसने जीता है, नोवाक जोकोविच, आप लोग ध्यान रखिएगा तेईस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर तिरसठ नंबर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए कथन पर विचार करना है और ध्यान दीजिए तिरसठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब देखिए यहाँ पर डॉक्टर मनोज सोनी यूपीएससी के नए अध्यक्ष बने हैं, बिल्कुल सही कथन है। दूसरा को पढ़िए, अनिल कुमार जैन पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड यानी कि पीएनजीआरबी के नए अध्यक्ष बने हैं। दोनों कथन सही है, ऑप्शन सी को ध्यान रखिएगा, ए और दो दोनों हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न चौसठ नंबर है, हाल ही में हुए नियुक्तियों के संबंध में कौन सा सुमेलित है। देखिए ट्विटर का सीईओ पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा लिंडा याकारिनो, ठीक है। वही बात किया जाए सीबीआई के नए निर्देशक तो प्रवीण सूद का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। अर्जुन मेघवाल का संबंध भारत के नए कानून मंत्री बने, तो देखिए आप लोग ऑप्शन नंबर डी, यह तीनों कथन क्या है, सही है। अगला प्रश्न है पैंसठ नंबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लिटिल इंडिया गेटवे की आधारशिला किस देश में रखी है। देखिए किस देश में रखी है तो ध्यान रखिएगा पैंसठ के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा यानी कि आपको बताना है, तो देखिए इंडोनेशिया, ऑप्शन नंबर डी आप लोग ध्यान रखिएगा। पैंसठ नंबर प्रश्न के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा। छियासठ नंबर प्रश्न है, किसी देश का आर्थिक विकास निम्न में से किस पर निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है। तो देखिए जब आप लोग छियासठ नंबर प्रश्न को पढ़िएगा तो ध्यान रखिए पूंजी पर भी, प्राकृतिक संसाधन और बाजार के आकार पर भी, तो ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है सड़सठ नंबर, अंतरराष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर यानी बॉर्डर्स द्वारा जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत का रैंकिंग क्या है। देखिए भारत का अगर रैंकिंग का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा आप लोग इस प्रश्न के लिए एक सौ इकसठवीं है, क्या है, एक सौ इकसठवें नंबर पे भारत है, ऑप्शन डी आप लोग ध्यान रखिएगा। और सिक्सटी एट नंबर आपका प्रश्न है, भारत में प्रथम महिला रोजगार कार्यालय कहाँ स्थित हुआ है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए जयपुर में हुआ है। उनहत्तर नंबर प्रश्न है, कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपण कराने वाला प्रथम देश कौन था? देखिए प्रथम देश पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा आप लोग उनहत्तर नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी रूस, ठीक है, रूस आप लोग ध्यान रखिएगा। सत्तर नंबर प्रश्न है, किसी देश की आर्थिक समृद्धि का सर्वाधिक उपयुक्त मापदंड क्या होता है? तो देखिए सर्वाधिक उपयुक्त मापदंड का अगर बात कर लिया जाए तो प्रति व्यक्ति आय यानी कि प्रति व्यक्ति वास्तविक आय आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही जवाब। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, यूनिवार्ता किस देश की समाचार एजेंसियां है? देखिए यूनिवार्ता का अगर बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा आप लोग इकहत्तर नंबर प्रश्न के लिए जो सही जवाब हो जाएगा भारत, आप लोग ध्यान रखिएगा यूनिवार्ता कहाँ का है? भारत। अगला प्रश्न है बहत्तर नंबर, यूरोपीय संसद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए आपको बताना है यूरोपीय संसद का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही जवाब ध्यान रखिएगा लक्जमबर्ग में इसका मुख्यालय है, जो कहाँ पड़ता है? फ्रांस में पड़ता है, ठीक है। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए को आप लोग ध्यान रखिएगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से सऊदी अरब की राजधानी कहाँ है? देखिए सऊदी अरब की राजधानी बताना है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी रियाद हो जाएगा, ठीक है। चौहत्तर नंबर प्रश्न है, डायट किस देश के संसद का नाम है? देखिए डायट पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा चौहत्तर नंबर प्रश्न का जो सही जवाब आपका होगा जापान, आप लोग ध्यान रखिएगा। पचहत्तर नंबर प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक वर्षा का स्थान कहाँ है? देखिए सर्वाधिक वर्षा जब पूछा गया है, देखिए मानसिन राम आप लोग ध्यान रखिएगा जो कहाँ पड़ता है? मेघालय में पड़ता है, ठीक है, मेघालय पड़ता है, आप लोग ध्यान रखिएगा भारत में होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर यानी कि छिहत्तर नंबर, जीवन की गुणवत्ता में सुधार की माप के लिए किसने मेयर ऑफ इकोनॉमी वेलफेयर यानी कि एम ई डब्ल्यू विकसित किया? किसने किया आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा, यानी कि जेम्स रॉबिन्स ने भी किया था और विलियम नोरधास ने भी किया था, यानी कि आपके प्रश्न का सही जवाब ए और सी यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, ठीक है। सतहत्तर नंबर प्रश्न है, शांतिवन में किस महापुरुष का समाधि स्थल है? देखिए शांतिवन में आप लोग ध्यान रखिएगा सतहत्तर नंबर प्रश्न के लिए तो आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू का क्या है यानी कि समाधि स्थल है, ठीक है। वही अगर आपसे पूछ लिया जाए लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल, तो ध्यान रखिएगा लाल बहादुर शास्त्री का विजय घाट कहाँ हो जाएगा? विजय घाट आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, विजय घाट हो जाएगा। इंदिरा गांधी का पूछ लिया जाए तो आप लोग ध्यान रखिएगा शक्ति स्थल कहाँ हो जाएगा? शक्ति स्थल। वही बात किया जाए मोरारजी देसाई का तो ध्यान रखिएगा मोरारजी देसाई का अभय घाट, क्या ध्यान रखिएगा? अभय घाट आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपसे पूछा गया है शांति वन में किस महापुरुष का है समाधि स्थल, तो ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू आप लोग ध्यान रखिएगा।
अठहत्तर नंबर प्रश्न है, प्रादेशिक सेना का सेना का स्थापना किस वर्ष हुआ? देखिए इस सेना का जो स्थापना हो जाएगा यानी कि सतहत्तर नंबर प्रश्न के बाद जब आप अठहत्तर नंबर पे आइएगा तो इस प्रश्न का जो स्थापना हो जाएगा ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी। उनासी नंबर प्रश्न है आपका, भांगड़ा, गिद्दा, डफ, धमान निम्न में से किस राज्य का लोक नृत्य है? पंजाब, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर अस्सी नंबर 1950, देखिए यहाँ पर 1950 से इक्यावन में भारतीय अर्थव्यवस्था में जीडीपी में द्वितीयक क्षेत्र का योगदान कितना था? द्वितीयक क्षेत्र पूछा गया है यानी कि उद्योग क्षेत्र का पूछा गया है। तो देखिए 80 को जब सॉल्व कीजिएगा तो देखिए 15% था, कितना था? 15%, ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है इक्यासी नंबर, दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक 12 तथा लघुत्तम समावर्तक 600 है, यदि इनमें से एक संख्या 24 है तो दूसरी संख्या ज्ञात करें और दोनों संख्याओं का क्या ज्ञात करना है? औसत ज्ञात करना है। देखिए इसे निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है, यानी कि पहली संख्या ए गुणे दूसरी संख्या बी बराबर क्या होता है, एच सी एफ गुणे क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा एल सी एम होता है। यहाँ पहली संख्या 24 दिया है, रख करके मान बी का मान निकालेंगे, दूसरी संख्या निकालेंगे और दूसरी संख्या जब निकल जाएगा तो 24 प्लस बी यानी कि बी का जो मान आएगा दूसरी संख्या इसमें 2 से भाग कर देंगे, इसका औसत निकल जाएगा और औसत निकल करके आएगा ऑप्शन सी एक सौ बासठ। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए बिरासी नंबर, यदि ग्यारह तेईस तथा एक्स का औसत कितना दिया गया है यानी कि चालीस है तो एक्स का मान ज्ञात करें। देखिए कुल टोटल कितना संख्या है इसमें तीन है, यानी कि ग्यारह प्लस तेईस प्लस एक्स बटा कितना हो जाएगा तीन, अब बराबर औसत कितना दिया है चालीस। यहाँ से हम एक्स का मान निकालेंगे और जब निकालिएगा तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी आएगा छियासी। ठीक, अगला प्रश्न मैथ का है और देखिए जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि एक लाख बीस हजार इस प्रश्न का सही जवाब आएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, देख लीजिए यहाँ पर चौरासी नंबर, चौरासी नंबर प्रश्न को जब सॉल्व कीजिएगा तो इसका जो सही जवाब आपके सामने निकल करके आएगा ऑप्शन सी आएगा उनतीस सही तीन बटा तेरह प्रतिशत। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, पचासी नंबर प्रश्न को जब सॉल्व कीजिएगा तो इसका जो सही जवाब निकल करके आएगा ध्यान रखिए ऑप्शन बी आएगा सात किलोमीटर प्रति घंटा आएगा। ठीक है, छियासी नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका आएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आर एस बेरासी सौ पचास आएगा। ठीक है, देखिए मैथ के प्रश्न को मैं बार बार बोलता हूँ कि आप लोग सॉल्व करके आंसर हमें बताइए, लेकिन आप लोग सॉल्व नहीं करते हैं। लेकिन आपको उस दिन आएगा याद जिस दिन आप 24 सितंबर से एग्जाम में बैठिएगा बिहार_पुलिस का, उस दिन याद आएगा काश बोल रहे थे सर हम प्रैक्टिस कर लिए होते तो मेरा एक प्रश्न न छूटता। और देखिए जो लोग भी इस सेशन को ईजी लेते होंगे ना, उनको 24 तारीख को पता लगेगा कि क्या था प्रश्न का लेवल और मैं कैसा सेट आपको करा रहा था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सतासी नंबर प्रश्न है मैथ का, इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो आपका सही जवाब निकल करके आएगा ऑप्शन नंबर बी पैंसठ सौ पैंसठ। अट्ठासी नंबर प्रश्न को जब सॉल्व कीजिएगा तो देखिए कहा है एक वर्ग का क्षेत्रफल साठ पचास वर्ग मीटर है, इसके विकर्ण की लंबाई ज्ञात करें। देखिए विकर्ण की लंबाई ज्ञात करने के लिए बोला है, तो जब इस प्रश्न को आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो इसका सही जवाब निकल करके आएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 110 मीटर आएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है नवासी नंबर। देखिए साइन थीटा कॉस थीटा वाला है, जिसे आपको पता है कि साइन तीस डिग्री का मान होता है वन बटा टू। तो जब इससे रख करके आप लोग बनाइएगा तो इसका सही जवाब जो निकल करके आपके सामने आएगा, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर यानी कि बी आएगा। कितना आएगा? ऑप्शन नंबर बी आएगा, यानी कि टू अंडर रूट थ्री बटा थ्री आएगा इस प्रश्न का सही जवाब। ठीक है, नब्बे नंबर प्रश्न को जब आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो इसका सही जवाब निकल करके आपके सामने आएगा ऑप्शन नंबर ए पंद्रह मीटर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए इक्यानवे नंबर हिंदी से है, संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? तो सम आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला प्रश्न है बानवे नंबर, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न, कवि का स्त्रीलिंग शब्द है। तो देखिए कवि का स्त्रीलिंग जो हो जाएगा, देखिए यहाँ पर कवित्री हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तिरानवे नंबर प्रश्न है, पवन का संधि विच्छेद क्या होगा? तो पो धन अवन होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तिरानवे सॉरी एक नंबर यहाँ पर देखिए पो धन अन हो जाएगा, पो धन अन यानी कि पवन हो जाएगा। ठीक है, पो धन अन यानी कि पवन आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चौरानवे नंबर, उड़ती चिड़िया के पंख गिनना मुहावरा का सही अर्थ क्या होगा? देखिए जो इसका सही अर्थ हो जाएगा आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि असंभव कार्य करना। क्या हो जाएगा? असंभव कार्य करना। अगला प्रश्न है, गंदला मैला मालिन किस शब्द के पर्यायवाची है? तो देखिए यह तीनों शब्द जो पर्यायवाची हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि पंकिल के पर्यायवाची हो जाएंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है छियानवे number, select the appropriate synonym for the underlined word. देखिए कह रहा है he was not entirely convinced. चलिए बताइए इसका साइनोनियम क्या होगा? साइनोनियम क्या होगा? तो देखिए छियानवे नंबर प्रश्न को जब सॉल्व कीजिएगा तो इसका सही जवाब आपके सामने आएगा ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए संतानवे नंबर प्रश्न क्या है, देखिए यहाँ पर पढ़ लीजिए एक बार प्रश्न को। देखिए संतानवे नंबर प्रश्न को पढ़िए, a sentence has been given with a blank to be filled with an appropriate option, choose the correct alternative. देखिए इसका अल्टरनेटिव बताना है। Air travel is the dash growing emitter of climate change gases. तो देखिए जब इस प्रश्न को आप लोग पढ़िएगा और आप लोग जवाब देने का प्रयास कीजिएगा तो आपका सही जवाब आपके सामने निकल करके आएगा ऑप्शन नंबर ए फास्टेस्ट हो जाएगा, यानी कि फास्टेस्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही जवाब। देखिए इसी तरह जब अंठानवे नंबर प्रश्न को आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो इसका सही जवाब निकल करके आपके सामने आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्या आएगा? Option number B.
चलिए निन्यानवे नंबर प्रश्न के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और 100 नंबर के लिए ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा विड्रॉल, ठीक है। ये तो आज के सेशन का हम लोगों का जो टेस्ट नंबर यानी कि 6 का 100 प्रश्न था हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। आप लोग का कर्तव्य है इस सारे प्रश्नों को याद रखना, बार-बार रिवीजन करना और कमेंट में बताइए कि आपका पर सेट कितना स्कोर हो पा रहा है डेली, ठीक है, ताकि आप खुद को जांच पाए कि आप एग्जाम में कितना स्कोर कर पाइएगा, ठीक है। तो चलिए सेशन को हम लोग समाप्त करते हैं यहीं पर, फिर मिलेंगे अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिए, अगर आपको सेशन अच्छा लगता हो, मेरा प्रयास अच्छा लगता हो, तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा इस सेशन को, ठीक है, शेयर कर दीजिएगा। और आप में से कोई न्यू स्टूडेंट है और वो भी चाहते हैं कि free of cost Bihar police test को हम सॉल्व कर पाएँ, तो इस चैनल को तो ज़रूर आप सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर अपने अगले सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।